और जीडी के पूरु असांसर्द फ्रभुनात सिंग जो ये ड़ीउके भी नेता रहे हैं वो पहले से उम्रकैद की सजा काट रहे हैं उन्हें सुप्रेम कूट ने खुद डबल मर्डर में जो उन्हें लिखे जिस तरह का केस था ये बहुत ही डिस्टर्विंग था इस केस का कुछ लोग गाउं से आते हैं वोट डाल में आते हैं ये गुणा सिंग जाते हैं इसको गोट दिया उन्हों नों बला मैंने चक्षाप को गोट गया तैसे जंगता दलता है वो दूसरे पाटी पर गु इंको कन्विक्ट किया था 302 और 307 के लिए सिंग रुणा सिंग और क्वांटम सेंटेंस क्या होना चाहिए उस पर सुनगा है कि उन्हेबल सुपिंपोर्ट ने चुके ये 302 का है मिल्वां तो लाइफ होना ही होना है डेथ पैनल्टी का केस नहीं है रोख ही हमलों का डिमा अजने को नहीं इंदा और इस तरह कमनानंडा में 2005 की सुपिंपोर्टेंस में किया गया था देंकि उन्हें का उमर सक्तर साल है तो एक लाइफ कामद तरह कम 14 अदा होना ही होना इस से लाइफ काम अधा हूता है लाइफ ढिल डिफ, जब तक आप जेल में तब कर लेकिन सब्सक्राइब नहीं देना चाहिए कि आजकल क्या कानून में विवस्था है कि 14 साल के बाद रिमिच्चियों रिलीज कर सकते हैं अगर गुड कंडक्टरी साब हो तो उस पर उनने विश्चिस सम्जेटी संकाल साहब ने पूछाब कि वाट इस दिवास तो इस दिवास तो इ अगर गुड के वाद आपर 14 में वाड विन सीट आपनाट इसमें एक आखरी सवाल है कि मिचले डालत और हाइप कर दिया था इस तो इसा केस है मसला जहां उविदेंस को तिमा को देखा गया अच्छी तरा सुचिए ट्रायल की कंडक्ट गी क्या रूल ओक लोगा इसकितिं मैं आज इस तरह की केसे में कोड ट्रायल पर होते हैं ना जकि एक तर्म इस तरा हो ना कि एक एक क्यूश ट्रायल पर है कि गवाओंग और अच्छी तरह सब लाने ने दिया है कि गवा देरहे तो सारेख सारे मूस्ती हो स्टैल हो जए है तो दोनों को लगा एविदेंस उन और उस कंडिशन में यह वन ऑफ दस ऐसा रेरेसी केस है, जिसमें कि यह सजा के लाइट है, और सुप्रिम कोड का फैसला इसलिए भी नायाब है, इसलिए भी सबसे अलग है क्योंकि इसमें सजा और सवाल दोनों उठाए गए हैं, दोनों तैकिये हैं सुप्रिम कोड ने, सज जे शर्मान दिली आइसलिए